Welcome to my channel my dear friends. जैसा कि मैंने आपको मंथली वीडियो में गोल्ड के बारे में बताया था, गोल्ड पॉजिटिव बाय की तरफ है और वैसा का वैसा गोल्ड ने रिएक्ट किया और हमने इस वीक में बहुत अच्छा प्रॉफिट जो है जनरेट किया। बात करते हैं कि मंडे को गोल्ड किस ओर मूवमेंट करेगा, उसके बारे में एक बार देख लेते हैं। अभी जो गोल्ड का जो रेजिस्टेंस एरिया है वो सत्रह सौ बहत्तर से लेकर सत्रह सौ बहत्तर से लेकर सत्रह सौ अठहत्तर के बीच में है। अगर गोल्ड आपको सत्रह सौ बहत्तर या एक दो पॉइंट ऊपर नीचे हो सकता है, अगर गोल्ड आपको सत्रह सौ बहत्तर से सत्रह सौ अठहत्तर के बीच में रिजेक्शन कैंडल शो करवाता है, रिजेक्शन बार आपको शो करवाता है, देन आप वहाँ से सेल ले सकते हैं और आपको एक अच्छी सेल वहाँ से मिल सकती है और हंड्रेड पिप्स आप अपना आसानी से निकाल सकते हैं प्रॉफिट, ठीक है। और अगर गोल्ड यहाँ से हमारे रेजिस्टेंस एरिया को ब्रेक करता हुआ ऊपर की ओर निकल जाता है, देन गोल्ड का जो मुझे एरिया लगता है वो उन्नीस सौ के आसपास लगता है, यानी अट्ठारह सौ पंचानवे से लेकर उन्नीस सौ पाँच के आसपास। ये गोल्ड का एक रेजिस्टेंस एरिया है, अट्ठारह सौ पंचानवे से लेकर उन्नीस सौ पाँच के आसपास। अगर गोल्ड आपको यहाँ से रिजेक्शन बार देता है, देन आप यहाँ से भी गोल्ड को सेल कर सकते हैं और हंड्रेड पिप्स आसानी से अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। अब बात करते हैं डाउन साइड की तरफ, बात करते हैं फ्राइडे की। तो फ्राइडे को गोल्ड ने अट्ठारह सौ बत्तीस का एरिया ब्रेक नहीं किया, वहां से हमको एक बहुत अच्छी बाय मिली और हमने तीन सौ पिप्स का प्रॉफिट बुक किया। अगर गोल्ड डाउन साइड की ओर जाता है और आपको अट्ठारह सौ पच्चीस से लेकर अट्ठारह सौ तीस का एरिया, ये इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन चुका है, अट्ठारह सौ पच्चीस से लेकर अट्ठारह सौ तीस का एरिया, अगर वहाँ से आपको रिजेक्शन बार दिखती है, ठीक है, तो वहाँ से आप बाय ले सकते हैं और वो बाय आप दो सौ पिप्स तक होल्ड कर सकते हैं, यानी अट्ठारह सौ पचास, अट्ठारह सौ पचपन तक होल्ड कर सकते हैं। आपको आसानी से प्रॉफिट मिल जाएगा क्योंकि गोल्ड का जो सेंटीमेंट है वो पॉजिटिव बाय की तरफ है। Gold still in bullish mode, इस बात का ध्यान रखें। आपको कोशिश करनी है कि आपको नीचे से बाय ढूंढनी है। अगर गोल्ड आपको अट्ठारह सौ आठ के आसपास मिल जाता है, अट्ठारह सौ बारह, अट्ठारह सौ पंद्रह के आसपास मिल जाता है, वहाँ से आपको एक स्ट्रॉन्ग बाय मिल सकती है जो आपको तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ पिप्स का प्रॉफिट आने वाले दिनों में दे सकती है। इस बात को नोट डाउन कर लें, ठीक है। तो ये था, हमने गोल्ड के बारे में आपको बता दिया। अब बात करते हैं crude oil के बारे में। crude oil अभी एक रेंज बाउंड है, यानी सेवेंटी टू से लेकर सेवेंटी फाइव के बीच में जो है इसकी ट्रेड चल रही है। अगर ये आपको सेवेंटी वन के एरिया में मिल जाता है 71 या 71.5 के एरिया में मिल जाता है, देन आप वहाँ से एक बहुत अच्छी आपको बाय की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है और ऑयल आपको 100, 150, 200 पिप्स आसानी से दे सकता है, ठीक है। और अगर ये आपको 75.5 या 76.5 के आसपास मिलता है, वहाँ से रिजेक्शन बार देता है, देन आप वहाँ से इसको सेल कर सकते हैं और आप वही 100 और 200 पिप्स अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। क्योंकि ऑयल और nasdaq के अंदर जो है इंट्राडे में 100, 150, 200 पिप्स देना कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आपको अमीर बनना है तो आपको ऑयल और nasdaq के अंदर ट्रेड करनी पड़ेगी, ठीक है। लेकिन आपको ध्यान रखना है विदाउट एसएल इस मार्केट से आप पैसा नहीं निकाल सकते, चाहे आप कितना ही ट्राई कर लें। तो ये था, हमने ऑयल के बारे में आपको बता दिया कि आपको बाय कहाँ से लेना है, सेल कहाँ से लेना है, बट आपको एसएल का ध्यान रखना है। बात करते हैं nasdaq की। nasdaq का जो मैंने आपको एरिया बताया था कि आपको 10,700 के आसपास या 10,750 या 800 के आसपास बाय लेनी है और आपको एक बहुत अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। और फ्राइडे को इसने करीबन करीबन तीन सौ, साढ़े तीन सौ पिप्स का हमें प्रॉफिट दिया। हमने इसको 10,700 से बाय किया और ये 11,080 तक गया, यानी 380 पिप्स या 400 पिप्स के आसपास का हमने प्रॉफिट बहुत ही अच्छा बुक किया। राइट नाउ जो nasdaq की जो क्लोजिंग हुई है वो 11,033 के आसपास हुई है। अगर ये आपको nasdaq 11,100 से लेकर 11,250 के बीच में मिलता है, देन आप वहाँ से इसको सेल कर सकते हैं और nasdaq आपको नीनी करके भी इंट्राडे के अंदर 100, 150, 200 पिप्स आसानी से दे जाता है। और क्योंकि nasdaq का जो सेंटीमेंट है वो डाउन साइड की ओर, मैं पहले आपको वीडियो में बता चुका हूँ। अगर nasdaq आपको 10,700 के एरिया में, यानी 10,600 से लेकर 10,700 के एरिया में वापस से मिलता है, देन आप इसको डेफिनेटली बाय कीजिए, ये आपको 100 से 200 पिप्स आसानी से दे जाएगा। अगर आपको 750 के आसपास भी मिलता है, 10,750 के आसपास, देन वहाँ से भी इसको आप बाय कीजिए। आप इसको डिप में बाय कीजिए, यानी एक साथ आपकी एक एंट्री, अगर आप एक एंट्री लेते हैं देन उसके बाद दूसरी एंट्री उससे डाउन में लीजिए, ठीक है। तो उससे क्या होता है, आप अपना अकाउंट को मैनेज कर सकते हैं। लेकिन आपको एसएल, हर ट्रेड में आपको एसएल लगाना है, क्योंकि अगर आप प्रॉफिट निकालना चा-, चाहते हैं तो आपको लॉस भी बियर करना पड़ेगा। इस बात का ध्यान रखें इस मार्केट में। nasdaq और ऑयल आपको ये दो ऐसे पेयर्स हैं जो आपको अमीर बना सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर इंट्राडे में 100, 150, 200 पिप्स देना कोई बड़ी बात नहीं है। ईजिली ये दोनों ऑयल और nasdaq आसानी से 100, 150, 200 पिप्स का प्रॉफिट दे देते हैं। तो nasdaq अगर आपको ऊपर मिलता है 11,100, 11,250 के बीच में, तो आप इसको डिप में सेल कीजिए, एसएल का ध्यान रखिए और 100, 150, 200 पिप्स लीजिए और मार्केट से लेफ्ट हो जाइए।
अगर आपको डाउन में मिलता है दस हज़ार सात सौ, साढ़े सात सौ या दस हज़ार छः सौ पचास के आसपास मिलता है, देन इसको आप डेफिनेटली बाई कीजिए, सौ डेढ़ सौ दो सौ पिप्स प्रॉफिट लीजिए और मार्केट से बाहर हो जाइए। अगर आपको मार्केट से पैसा कमाना है, फॉरेक्स से पैसा कमाना है, तो आपको डेली का टारगेट फिक्स करना ज़रूरी है कि आपको डेली मार्केट से कितना निकालना है। अगर आपका टारगेट डेली का पूरा हो जाता है देन आप लालच ना करें, मार्केट से लेफ्ट हो जाएं, क्योंकि ये मार्केट ऐसा है अगर आपको देना जानता है तो आपसे डेफिनेटली ये मार्केट लेना भी जानता है। ठीक है, तो आप एक टारगेट फिक्स कीजिए, आपका मनी मैनेजमेंट कीजिए कि आपका अकाउंट कितना है, उसी हिसाब से आप लोट साइज़ को डिसाइड कीजिए, मार्केट में एंट्री लीजिए, प्रॉफिट निकालिए, देन मार्केट से लेफ्ट हो जाइए। तो ये था हमारा मंडे के रिगार्डिंग वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आता है देन वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.